आप देख रहे हैं News Nation Voice नमस्कार आप देख रहे हैं News Nation Voice दिवरिया के सलेमपूर तहसील के अंतरगत मचहौली राज में प्रवासी मजदूर अपने परिवार के साथ मचहौली राज आएं जिनको कन्यापूर्व माध्मिक विद्याले में रखा गया है एक तरफ दिवरिया जिलादिकारी का कहना है कि हमारे जिले में कोई भी भूखा ना रहे चाहे वो प्रवासी मजदूर क्यों न हो दूसी तरफ जिलादिकारी के आदेशों को ताक पर रखते हुए टाउन एरिया मज़ूली राज के चेर्मेन गौरी शंकर ने प्रवासी मजदूरों को कॉरंटाइन नहीं बलकि लगता है वनवास में रख दिया हो अपने घर के बगल के रहने वाले राजू माली चेर्मेन का भतिजा लगता है जो आज ही सूरत से आया है उसको बेड एंट्री करा कर कहा कि आप घर जाओ एक तरफ प्रसासन कहती है कि शोशल डिस्टेंसिंग का पालन करो दूसी तरफ गौरी शंकर चेर्मेन जो प्रसासन की बातों की धजियां उड़ा रहे हैं मजोली राज के रहने वाले राजू समाच सेवी ने जब चेर्मेन से बात की कि आप इनके खाने पीने की विवस्था क्यूं नहीं करते इन लोगों को खाने पीने की बहुत तकलीफ हो रही है तो चेर्मेन गौरी शंकर ने कहा कि आप खुद ही विवस्था कर दो अगर ऐसे जिम्मेदार लोग अपनी जिम्मेदारियों से भागेंगे और लापरवा ही करेंगे तो कोरोना जैसे महामारी को इस देश में रोप पाना बहुत ही मुश्किल चाबित होगा कि के दिन से आये यहां पर दो दिन से मैं कहां से आये हैं पूने से आये हैं तो यहां पर कोई इंतयाम अगरा नहीं मिला को आया कुछने के लिए आप से पाई और बिचाना देकर चले गए पाई और बिचाना देकर चले गए हैं यह बता है अभी कुछ नहीं मिला है तो कहां से आप खापी रहे हैं घर से लोग लेक्या रहे हैं कि प्रसाशन से कोई लोग आये थे वो चेक करते हैं उनसे आपने कहा था उन लोग आया इसे दिन में पोल दिया अच्छा जैसे यहां पर आपको नहीं मिल लाई है वह आपने बताया उनको लोग अब दिने से अब लिए वह बोला में नोपोल लेकी घर को ना भी चाहिद में राने के लिए अच्छा चेर्मेन अगरां के लिए और यह आपको आपको फिल्दी नहीं किस माहले में आपका सर्पड़ता है करजमानी टोला खाना होना कहां से आ रहा है घर से आ रहा है और आने-जाने में काफी तकलिफ होती हो गी उन्लोगों को पर जाहें कि एक किलोमेटर दूर है देड़क दूर है करते है कर दो कि अग्यूली ति य्ड़ को जया है